हेलो दोस्तों, आरके मिक्स इंटेटेन्मेंट चैनल पर आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं आपसे मात्मा गांधी और गांधी जैनती पर दस सवाल पूछूँगा देखते हैं आप कितनों के जवाब दे पाते हैं और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबा कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशन्स के लिए बैल आइकन पर क्लिक करें ए, मात्मा गांधी का जनम कब हुआ? ए, 24 सितंबर 1844, बी, 26 जनुरी 1850, सी, 15 अगस्त 1845, या डी, 2 अक्टूबर 1889 सही जवाब है डी, 2 अक्टूबर 1889 कोस्चन नमबर दो, मात्मा गांधी काहां पैदा हुए थे? ए, मध्या पर्देश, बी, पोर्बंदर, सी, करनाटक, या डी, आंधर पर्देश इसका सही जवाब है बी, पोर्बंदर अब है तीसरा कोस्चन मात्मा गांधी की मा कौन थी? ए, मीरा गांधी बी, कस्तुर्बा गांधी सी, पुतलिबाई गांधी या डी, अनुरादा गांधी The answer is C, पुतलिबाई गांधी सवाल नंबर 4 गांधी जैनती कब मनाई जाती है? A. 2 अक्टूबर B. 5 सितंबर C. 25 दिसंबर या D. 26 जनुरी A. 2 अक्टूबर मात्मा कांधी के जनम दिन के उपलक्स में 5. निमलखित में से कौन सा नारा मात्मा कांधी के नाम से जुड़ा हुआ है? A. सावराज मेरा जनम सिद अधिकार है B. तुम मुझे खून दो मैं तुमें आजादी दूँगा C. करो या मरो या D. जै हिंद The correct answer is C. करो या मरो सवाल नंबर 6 मैं 1883 में मात्मा गांधी का विवा किस से हुआ था? A. अनुरादा मुकरजी B. कस्तुर्बा माखंजी C. मीरा गांधी या D. पुत्ली बाई गांधी सही जवाब है B. कस्तुर्बा माखंजी Question No. 7 Time Magazine ने मात्मा गांधी को Man of the Year से किस वर्ट में नामित किया? A. वर्ट 1922 में B. वर्ट 1945 में C. वर्ट 1918 में या D. वर्ट 1930 में The correct answer is D. Year 1930 Question No. 8 मात्मा गांधी का साबरमती आस्रम कहां है? A. एमदाबाद B. राजकोट C. पठानकोट या D. बड़ोदा सही जवाब है A. एमदाबाद 9. मात्मा गांधी की मिर्टिव कब की गई थी? A. 14 जन्वरी 1945 B. 30 जन्वरी 1948 C. 16 जन्वरी 1988 D. 10 जन्वरी 1945 सही जवाब है B. 30 जन्वरी 1944 ये है दस्वा और लाश कोशन मात्मा गांधी की मिर्टिव की तारीक बारत में किस दिवस के रूप में मनाई जाती है? A. गनतरतर तिवस B. दास दिवस C. सवतंतरता दिवस या D. सहीद दिवस तक क्रेक्ट आंसवर इस D. सहीद दिवस अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेर करें, कमेंट में बताएं कि आपने कितने सवालों के सही जवाब दिये हैं और सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद